बाद करेंड में कर ने के पाइड बाद करेंती अब इनर siendo पैड़ी को पढ़ा था ही अधिना है को ने ने पढते हैं को डिसकर नेशन नेर्ट कंप दो कने के बाध कि बाएरे में पढ़ने के बाद आप इन एनर्जी में लोको यूज बना कंसे कि दिसकर सब्सक्राइब करूंगा तक मेरे पाद है पहला मैं से शेर करूंगा पढ़िए और देखिए इसको किस तरीके से इसको डील करोगे सब्सक्राइब करूंगा सवाल ने आपसे कहा गया इंक्रीज और टैन पर्सन का मतलब क्या है तो आप बोलेंगे सब पर्सन का मतलब कि आपके सामने लिखा पर्षण का मतलब होता है तो आपने बोला सब्सक्राइब कीजिए सेंगा मतलब 100 तो मैंने यहां से पर्षण का मतलब कितीनी velocity बढ़ा दी 0.1 times of V बढ़ा दिया अब मुझे आप बताओ कानेटिक एनर्जी का formula क्या है आपके पास आप बोलेंगे सर कानेटिक एनर्जी का जो formula है हमारे पास वो है मैं कानेटिक एनर्जी का formula है इसके बारे में बात करते हैं विलासिटी आपने 0.1 times of V बढ़ा दी मैं आपसे पूछ हूँ अगर पहले velocity कितनी थी तो आप बोलेंगे सर पहले velocity जी आपने 0.1 V का इजाफा कर दिया आप बोलेंगे सर बिलको सही का पहले velocity भी लिकी भी नजर आ रही है आपने इस बी में 0.1 V का इजाफा किया नई velocity कितनी हो जाएगी तो आप यकीनन मुझे जवाब देंगे सर जो नई velocity हो जाएगी वो जाएगी 1.1 times of V तो आपने पहला step करना सीखा मैं दोबारा से अपनी बात को बेटा रिपीट करूंगा समझानी कोशिश करूंगा लेट सबोच चलो मैं इसको अलक्स मैं बलाएक सीन पर करके आपको बताऊं मैंने कहा velocity को मैंने अब से मैं पूछू कितनी बढ़ गई इसका फैसला कैसे करोगे पिटा इसका प्रता फैसला करने का तरीका यह है इसको सौल्ब करने का तरीका यह कि पहले जो विलोसिटी थी वह थी आपने कितीनी बढ़ाई आपने बढ़ाई जीरो पॉइंट्ट टैमस ओवी करी तो आप बोलेंगे सर थर्टी पर्सन विलासिटी का मतनब क्या है थर्टी डिवाइड बाइड रिट तर्टी को हंड्रेट से डिवाइड करो कि आंसर आगा जिरो पॉइंट थिरी टैम्स ऑफ वी नई विलासिटी कितनी हो जाएगी सर्वी में 0.3 को एड करेंगे तो उसने आपसे कहा था बेटा विलासिटी टैन परसर रही है तैन परसंट का मतलोग है टैन को डिवाइड करेंड से 0.1 टैम्स ऑफ और नई विलासिटी मिल गई मुझे 1.1 टैम्स ऑफ अब जो कानेडिक एनरजी का फॉर्मले के पास आए कि बहाई का इनरजी का फॉर्मला क वहां पर रख दीजे 1.1 टैम्स ऑफ वी तो आपने यही काम किया आपने लिखा हाफ मास एस रहा वी की जगह पे बिटा गया 1.1 वी और इसक्वाइर लगा वह तो आपने भी क्या लगा दिया इसक्वाइर लगा दिया अब यह स्कॉयर आपको उपिन करना है यह करो 1.1 का मैं आप से बोल रहा हूं मुझे स्कॉयर चाहिए 1.1 का स्कॉयर आपको देखो वन पॉइंट वन का स्कॉयर निकालना नहीं आता थोड़ी देर के लिए आप डैसिमल को भूल जाओ डैसिमल को भूल जाओ तो यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा 11 और अब मैं तो याद होगा 11 का स्कोरी होता है 121 अब डैसीमल के बाद जो डैसीमल पहले मौझ proven कितना डिजिट था आप बोलूंगे स्ध temp क्यूंक्त हैं स्कॉक्त लगावा इसकुराई लगावा कौन है स्कॉराई लगाव है तो आंसर आजाएगा 1.21 यानि 1.1 का जो स्क्वाइर है वो 1.1 का स्क्वाइर क्या है 1.21 है मैं इसके प्रैक्टिस आपको करवा देता हूं ताकि प्रैक्टिस हुजा है तो फिर बाते आपको समझ मैं अना शुरू हूं लेट्स सब्सक्राइब मैंने लिखा मुझे स्क्वाइर साइए 1.2 का स्क्वाइर आप बोलेंगे सर 1.2 नहीं हम इसको लिखेंगे 12 बेटा 12 का स्क्वाइर करोगे आंसर कितना होगा 144 डैसीमल के बाद एक डिजिट है स्क्वाइर का मतलब डबल तो दो दफ़ा जम कराओगे तो आंसर क्या जाएगा 1.44 ऐसी मैंने लिखा मुझे स्क्वाइर चाहिए 1.3 का बिटा 1.3 का स्क्वाइर करोगे क्या होगा आप बोलेंगे सर 1.3 को हम लिखेंगे 13 13 का स्क्वाइर करोगे आंसर है का 169 दो दफ़ा जम कराओगे तो आंसर क्या जाएगा 1.69 मैं तो वहां तो क्यल्कुटर अलाओ नहीं है जो मेडिकल के इलावा टेस्ट देंगे वहां भी आ तो आपको विदाओर पर महां पर क्यल्कुलेशन करनी होगी मैंने स्कॉाइर साफ को करना सिखाया तो वन वन पॉैंगा का स्कॉइर अपने मुझे करके लिखाया और वन पॉ 1 यो आ prossक चांव को अपने अब इस c तो किनेटिक नज़र आ रहा है किसके बराबर आप बोलों कि सर्य बराबर कानेटिक एनर्जी यानि जो आपके नए कानेटिक एनर्जी यह यहां पर नज़र आ रही है मैं इसको हाइलाइट एक दफ़ा दोबारा लिख दूँ यह आगई मेरे बाग कानेटिक एनर्जी की वैल्यू 1.21 टाइमस ऑफ कानेटिक एनर्जी अच्छा यह 1.1 के स्क्वाइर वाली बात मैं लेफ पे लिख रहा हूं यह 1.1 का स्क्वाइर चाहिए इसको आप लिखोगे 11 का स्वाइर 11 का स्क्वाइर का मतला 121 decimal को दो दफ़ा जम करा होगे तो आनसर आजएगा 1.21 ओके अब जो बिटा नहीं कानेटिक एनर्जी हो गई है नई कानिटक एनेजी आपको नजर हा रही है 1.21 यह सवाल मैने पहले ही का सवाल इंतिहा से दाधा logical सवाल है कि आपके बाद जो कानिटक एनेजी हो गई नई कानिटक एनेजी वी 1.21 time हो गई अब द creators कानिटक एनेजी कितिनी बड़ी आपको अब kinetic energy में कितना हिजाफा हुआ यह निकालने के लिए आप दोनों kinetic energy को बेटा आपस में minus कर लो यानि दोनों kinetic energy तो नजर आ रही इनको आपस में minus करोगे तो जाएगा 1.21 kinetic energy यह नहीं वाली हो गई और initial वाली बेटा सिर्फ single 1 kinetic energy होगे अब 1.21 में से अगर 1 को minus करोगे तो answer आएगा 0.21 times of kinetic energy अब इसको percent में लाने के लिए आप 0.21 को 100 से multiply करोगे तो 0.21 को 100 से multiply करोगे तो answer आजाएगा 21% यानि kinetic energy जो increase होगी increase of kinetic energy इसका answer मैं आपको बता रहा हूँ इसका जो answer आएगा तो आएगा correct answer option number B यानि 21% तो MCQ काफी ज्यादा मुश्किल लग रहा है और MCQ है भी मुश्किल लेकिन मैं भी MCQ इसकी इतनी आपको practice करवाँगा कि आपको खुछ जबानी याद रिजाएगा कि कितना परसन क्या करेंगे तो कितना answer आएगा मैं इस बात को explain करें तो अच्छा सवाल मैं रहाँगा सर आपने लास में माइनस क्यों किया इसकी मिसाल ऐसे कि माइनस में क्यों क्यों दिखाया लेट सबसाब मौझूद हो या आप आपके पहले 10 रुपे थे थोड़ी देर बात आपके पास आपको कहीं से पढ़े भी मिल करेंगे तो आंसर आजाए कि कितना फाइव रुपीज आजाएगा तो इसलिए आपने माइनस किया है परहाल मैं से क्यों कि बेटा भी आपको त्यारी करवाता हूं जबानी करना सीखते हैं तो क्योंकि आप से वादा है कि आपको सिखाएंगे इसको मेरी बाते सुनिएगा समझे और मुझे जवाब दीजेगा मैंने आप से कहा ब misf विलोसिटी आपने इंक्रीज करी है 20% अब 20% का मतलब कितना होगा तो आप बोलेंगे सरी रहे कि 20 डिवाइडी बें 100 20 को 100 से डिवाइड करोगे तो आंसर अगर 0.2 टैमस ओव भी मुझे बताओ नई लिख बताओ पांवाँ करेंगे था help Mb2 तो जहां बोलेंगे सर हम气 की जगहाप पर्क्रॉजकर रखेंगे क्या मुझे पर रखेंगे 1.2 times of V और उपर लगा वे तो हम भी क्या लगा देंगे स्कॉयर लगा देंगे अब इसको सॉल्फ करते हैं यह देखिए यह रहा हाफ स्कॉयर अभी थोड़ी दिर पहले बता है था 1.2 का स्कॉयर 12 समझोगे इसको 12 को दो तफार जम कर आओगे तो आंसर आजाएगा 1.44 वी स्कॉयर 1.4 को आपने पहले लाके लिख लिए तो अंदर बच जाएगा मेरे पास कौन हाफ एम वी सकॉयर फिटा फक अब बराबर होता है कारेडिक अनेर्जिक तो कारेडिक इनर्जि कितने हो गए 1.44 रजाएं जाएगा तो किटेना परशन बढर जाएगी 44 अब आप सवाल देखे हुँ सवाल अच्छा खासा लॉजिकल सवाल है कि आपने विलॉसिटी अगर 20% बढ़ाई तो कर्टेक इनेजी कितिनी परसंट बढ़ेगी तो करेक्ट जवाब इसका क्या हो जाएगा 44% हो जाएगा मैंने समझाया हो सकता है कि बात अभी भी के साथ आऊंगा और अब इससे जादा जल्दी करेंगे ताकि समझ में है कि हाँ बाते खिलियर हो रही है और हम आगे प्रोसीड करते जा रहे हैं मैंने आप से कहा लेट्स सपोस्स आपने जो विलॉसिटी इंक्रीज करी बेटा विल आंसर आगा 0.3 टाइमस ओव नहीं विलॉसिटी कितनी हो जाएगी या बोलेंगे सर यह देखिए वी में 0.3 को एड करेंगे तो नहीं विलॉसिटी आजेगी 1.3 वी आप बोलेंगे सब बिल्कुँ सही का 0.3 वी देखो कानेटे के नरजी का फॉर्मला क्या है कानेटे के अ जहां यहां वी नजर आ रहा है वहाँ पे क्या रखोगे तो वी की जगह पर मैने रखा 1.3 और स्कॉरगे का स्कॉर करनेगा 1.3 का सुधायर 12169 डेसिमल को दो दफ़ाफ जम कराओगे 1.69 आपको आंसर समझ में आना शुरू होगे का आने वाला है 1.69 वी स्कॉयर 1.69 को आप पहले लिख लोगे तो क्या बन जाएगा 1.69 याद है मैंने आपको आसान तरीका बता है 1.69 में से 1 माइनस करोगे तो आंसर आएगा 0.69 मल्टिवलाबर हंडेट कर दोगे तो आंसर आजएगा कितना परसन 69 परसन तो करेक्ट जवाब आजएगा 69 परसन मैं अगर आपको बोलू ना सवाल की और शॉर्ट ट्रिक क्या है मैं सवाल को सिर्फ यहीं से आंसर देख के बता सकता हूं यह जो नजर आ रहे हैं आपको मैं स 69 में से आप देखो डैरेक्ट वन को गायब कर दो वन को गायब कर दिया कौन बज़िया 0.69 मल्डिवलाबर हंडेट कर दो तो आंसर आजएगा 69 परसन इतनी कहानी करने की जरूवत ही नहीं होगी वह तो मैं इसलिए समझा रहा हूं इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि एक step by step ऐसे होगा ऐसे होगा पेटा माइनस किया मैंने माइनस क्यों नहीं किया यह देखिए न में से अगर आप 1- करोगे देखिए 1.69 इसमें से अगर आप 1- करोगे तो 0.69 तो बचे का तो मैंने जबानी जबानी इस वानी सॉल कर लि कि यह आगजWho गले कीओ की तजांगा यहंसे क्या है और संमजिए पताई इसका जवाब क्या हो सकता है मैं इक बार्म सवाल ते कहा किया उसम सवाल ने कहा कि है भी टेन पर्सन आप प्लस करते थे यहां विलासिटी इंक्रीज नहीं हो रही है यहां विलासिटी डिक्रीज हो रही है देखो increase होता है तो plus करते हो decrease होता है तो minus करोगे अब मेरे पाद velocity पहले वी थी आप पहले क्या करते थे वी में 0.1 वी को add करते थे लेकिन आप add नहीं करोगे बल्के आप क्या करोगे sub track क्यों कि आप ? क्योंकि आप decrease हो रहा है और decrease में आप minus करोगे अब देखो V में से 0.1 V को minus करोगे तो answer है the 0.9 times of V नहीं आपना है तो calculator कि शएक कर लो आप one में से 0.1 minus करोगे तो 0.9 यानी आप जो नई velocity है मेरे पास वह roll सिटbout V 0.9 times of V तो अब आपको खया लगना है बिटा अगर velocity increase हो तो plus करेंगे velocity decrease हो तो minus करेंगे इसके बाद आप अगला काम क्या करोगे बिटा आप kinetic energy का formula लगाया kinetic energy का formula क्या है kinetic energy is equal to half mv square मैंने kinetic energy का formula apply किया kinetic energy के formula के बाद बिटा ये रहा half velocity की जगह पे आप क्या रखोगे तो sir velocity जो नहीं हो गई है वो गई है 0.9 times of v तो v की जगह पे आपने रखा 0.9 times of v और इसका square कर दिया अब 0.9 का square करना है बिटा 0.9 का square तो मैं आपको square करना सिखा दूँ यह देखो आप से अगर बोले 0.9 का square करो तो 0.9 थोड़ी दिर के लिए decimal को भूल जा तो यह बन जाएका 9 9 का square करो कि तो answer आएका 81 decimal के पाद एक digit है square नजर आ रहे है दो दफ़ा जम करा होगे यह देखिए 1 2 तो answer क्या आजएगा answer आजएका 0.81 तो आपने लिखके दिखाया कि जो velocity है मेरे पाद वो क्या हो जाएगी 0.81 V square तो बैने लिखके दिखा दिया 0.81 V square अब याद है इस number को आपने अलग कर दिया 0.81 नजर आ रहा है आपने इसको अलग किया 0.81 और आगे क्या नजर आ रहा है आपको आगे नजर आ रहा हाफ mv square और यह यहाँ किने थी तो आपके पास आप बोलेंगे सिर्फ नजर पर्णेजिके सिर्फ करोगे कितनी कम हुई है मैंने माइनस किया यहां भी आपने माइनस किया वन में से 0.81 अगर माइनस करोगा तो आँसर आता है 0.19 और अगर आप इसको करना चाहोगे तो 0.19 को मडिपलाइ पारोगे ह करोगे को सब्सक्राशन या सब्सक्राइब पर सिमेरे पाद तो मैं आपको समझा रहा के अंदर आए अगर मैं पेपर बनाओं तो मैं तो यह मैडिकल के टेस्ट में नहीं दूंगा तो बच्चे का सेल नहीं का चांस होता है क्योंकि हर्थ अगर इस तरह को तो बच्चा सॉल्ट नहीं कर सकेगा तो चांस इसका बहुत कम है आने का फिर भी आपको सिखा दिया बस याद रखना है बातों को इंक्रीज बोले तो प्लस कर देना डिक्रीज बोले तो माइनस कर देना और जो लास्ट मेकानिक एनर्जी आईगी उन दोनो सब्सक्राइब करेंगा सब्सक्राइब है सब्सक्राइब तो आपने रहें तो अगर अगर ऑपने कितनी बढ़ जाएगी यानि यानि सेम आपने जवाब हो गया असान सा जवाब क्या सर उप्षन नमबर इसका करेक्ट जवाब है यानि यहां आपको सोचने की जरुआ थी नहीं मुश्किल केस वो था जो मैं आपको पढ़ा कर आ कि स्क्वाइर अगर लगा और अगर इसक्वाइर ना हो तो फिर इस तो इस सवाल को बढ़ा आराम सब्सक्राइब पर लोगे जितनी आप हाइट बढ़ाओगे उतनी आपकी प्रोटेंशिल एनर्जी बढ़ेगी लेकिन एक मैंने मुश्किल आपके लिए बनाया जारा एंसी बढ़ाने का मतलब क्या है कि निया मास कितना हो जाएगा निया मास हो जाएगा वन पॉइंट टू टाइम्स अब मैं चलो इसको और जारे डायरेक आपको करवार हूं था कि आपको सॉल्ट परने की जरूवती ना पड़े अगर आपसे बोले ना कि यहां पर लिखता हूं म मैं आपसे बूरू 30% बढ़ा होगे तो 30% का मतलब कितना हो जाएगा 1.3 आप इसको और शॉट कर लो आप जितना अपने ले करोगे अतनी आसानी आपको होगी अब सवाल में आपसे क्या कहा गया सवाल में आपसे कहा गया कि मास भी 20% बढ़ाया हाइट भी 20% बढ़ाई त तो हाइट 20% बढ़ाने का मतलब क्या है कि अगर हाइट को भी 20% बढ़ाया तो नहीं हाइट हुजाएगी 1.2 टाइमस ऑफ हाइट अब आप वही पॉटेंशल इनर्जी का फॉर्मला लगा होगे बेटा पॉटेंशल इनर्जी का फॉर्मला है मेरे पास M, G, H, M की जगह प नहीं पॉटेंशल इनर्जी बनेगी 1.44 M, G, H, M, G, H बरापरों का पॉटेंशल इनर्जी के तो नहीं जो पॉटेंशल इनर्जी आ रही है वो कितनी आ रही है 1.44 तो कितनी बढ़ी या दे लास्ट में 1 माइनस कर दोगे 1 हटा दोगे तो करेंग जब आप आप निकाल सकत होगे तो पर्शन 44 परसन करेंट आंखर मिल जाएगा आप को क्या अप्ष्टन सी मिल जाएगा तो बजी जितने मुश्किल म ZK क्लिए और इन हैं सिक उसको समझा दिया था कि ये मुश्किल मैं समय क्यों सब्सक्राइब आपको आधे घंटे में यह में बाद जल से वाइंड आप मदब कर देता इतना इश्यू नहीं था कि विए इस मुश्चिल एंसी को देखने के बाद आगया थोड़ा असाना संस्ट को जले लिए उनकी बात कर लेते हैं यह अगले सवाल में 600 न्यूटन आपको मैं का वेड़ बता रहा है वेड़ यानि डे रहा है क्लाइब फाइफ मीटर वर्टीकली वर्टीकली क्लैम करने का मतलब हैं इन एक सेकंड एक सक्ट मतलब आपको टाइम दे रहा है सेट सेट का है कि क्या मतलब करण का मतलब कर रहा है कितना काम कर रहा है कितने टाइम एस इसको पावर गोल रहा हो उसने यह नहीं का वर्ड निकाल के दिखाओ से का रेट आप वर्किंग तो रेट आप वर्किंग का वर्ड आपको समझ में आगे सर रेट आप वर्किंग का मतलब हमें क्या निकाल के दिखानी है पावर निकाल के दिखानी है तो मेरे सामने पावर का फार्मला मौझूद था पाव हाप बोलेंगे सार हाइट पर जाने की वज़ा से आती है potential energy यानि जब ये हाइट पर जाने की वएसी वर्क किया और वर्क करने की वज़े से इसके बाद जो energy है इसके बोल। पोर्ञ के नहींगे निची जाए जायाकि आपके पास time हम बोलने की सर बिलकुल पावर का हमें एंग में से क्या मै पता है कि पता है उमसे कि बता है अब इसको प्ट कर को आप तो चाहो तो से कंसलेशन कर लो कि देख लेते हैं यह देखो तो फिफ्टीन था थर्टी और दो जीडिवाइट करोगे तो फोर को टू से डिवाइट करोगे तू और फिफ्टीन हंडेट का हाफ होता है करेक्ट जवाब हो जाएगा ऑप्शन नमबर सी यानि 375 आप चाहो तो हाफ करते रहो और चाहो तो डिवाइट कर लो बहराल आपको आंसर मिल जाएगा तो लॉजिक आपको सीखने को मिली और आपको वेट और हाइट देगा और आप से बोले पावर निकाल के देखा तो इस लॉजिक से आप निकाल सकते हो एक जो बात में आपको इजाफी यहां पर बताना चाहरा हूं पटेशल एनरजी का फॉर्मला क्या होता है आप बोलेंगे सर्फ पॉर्मला होता है एम जी एच तो पॉर्मला बन सकता है वेट इंटू हाइट जरूरी नहीं के एम जी होगा यह फॉर्मला भी आप इस्तमाल कर सकते हो वेट इंटू हाइट यानि वेट और हाइट को मल्टिक्टाय करोगे तो आपके बाद पॉटेंशल एनरजी आ जाएगे अगे बढ़ेंगे अगलें सीक्यू की तरफ एरा नेक्स एम सीक्यू एम सीक्यू देखे और जबाब सोच क्यों देखती पहली नजर में जो आप बात बूलोगे वाट आर नजर आ रहा है सर सोचने की जरूए दिए वाट नजर आ गया वाट यूनिट होता है किसका पावर का तो आप लोग फॉरन आंसर किसका लगा दोगे ऑप्शन नमबर ही यानि इसका खरेजवाब क्या होगा पावर होगा लेकिन फिर मैं आपको बोलूगा बिटा मैं कहता हूं सोच लो अब आप सोच लो पिटा पावर इसका अंसर नहीं है करेक्ट जो आंसर इसका वो है एनर्जी यानि वाट आर आप बोलेंगे सर यह क्या बात होगी वाट नजर आ रहा है साफ साफ वाट लिखा होगी वाट का मतलब पावर होता है और आप बोलने यह एनर्जी का यूनिट है अब एनर्जी का यूनिट कैसे यह आपको मुझे सिखा रहा है जड़ा देखना बड़े गोर से क्योंकि इंटरसिंग बात है यह आपको सीखनी हो यह आगे आपके लिए हेल्प हो लोगी वा बराबर होता है बेटा जूल पर सेकंड के वाट की जगह पर आगे जूल पर सेकंड और आर्स को अगर सेकंड में करना चाहोगे आर्स को अगर सेकंड में करोगे तो वन आर्स में कितने सेकंड्स होते हैं तो आब बोलेंगे सर वन आर्स में सेकंड्स होते हैं 3600 सेकंड्स बिल्कुल सही का, तो भाई, मैंने यही तो काम किया, वाट की जगह, वाट की वैलु रख दी, आर की जगह, आर की वैलु रख दी, वाट की जगह पर आगया, जूल पर सेकिंड, और आर की जगह पर आगया, 3670 सेकंड, अब एक फायदा मुझे नगरा रहा है, तर ये सेकेंड से सेकेंड्स क्या हो गए कैंसिल क्या बचा तर ये बचा थर्टी数 से सब्रेट और शाथ में लिखा वे जूल अब मुझे बताओ ये जूल नजर आ रहा है ये जूल पावर काечение है ये एनरजी का यूलिट है आप कुई conversion पता चली कि वाट के साथ अकर आ Bis का वा मैं लिख हूं वाट इनरजी का आप औलेंगे सर वाट के साथ टाइम सका मण। पावर का यूनिट नहीं यह यादि आखर आवर के युनिट को आप सैंसे मंठिपला कर दोगे तो तो वह है नईजी का यूनिट बन जाए7 मैं भूलोओ मिनिट energy का unit मैं बोलू what are energy का unit इसमें से conversion आपसे खास और पे पूछी भी जाती जो आप लोगों ने पढ़ी भी होगी मैं आप भी करके दिखा दूँ कि one kilo watt hour किसके बराबर होता है यह आपने पढ़ा होगा मैं जल्ली से इसको solve करके दिखा हूँ वन किलो वाट आर कितने जूल के बराबर होता है यह आपको बता रहे हैं तो देखो मैंने लिखा one kilo नजर आ रहे है तो kilo की जगह पे आजाएका thousand watt नजर आ रहे है तो watt की जगह पे आजाएका jool per second और आर नजर आ रहे है तो आर की जगह पे आजाएका 3600 seconds तो मैंने सबकी वैल्यू रख दी kilo की जगह thousand watt की जगह jool per second और आर की जगह 3600 seconds बिटा यह seconds से seconds क्या हो जाएंगे cancel तो जो numbers बचेंगे numbers मुझे बताओ क्या बच रहे है one multiply by thousand multiply by 3600 और साथ में jool लिखा हो है सब को multiply करोगे तो answer आ जगह 3.6 exponential 6 jool यह conversion आपसे बार बार पूछता भी है कि one kilo watt आर कितने jool के बराबर है तो आप answer लगाओगे बेटा 3.6 exponential 6 jool के बराबर है और आपसे बोलेगा kilo watt आर किसका unit है तो आप बोलेंगे सर सुनिए तो आखरे में jool आ रहा है kilo watt आर में भी तो वन kilo watt आर भी किसके बराबर है जूल के बराबर है one kilo watt आर इतने jool के बराबर और जूल energy का unit है तो kilo watt आर भी unit energy का आपका homework है आप मालूम करोगे one मैगा watt आर कितने jool के बराबर है यह अब आपका काम है one megawatt hour कि इस mq को देखने के बाद आगे बढ़ते हैं और अगले मोट ताइम ग्राफ कैसे निकालेंगे क्या कहलाता तो तो आप लोगों ने स्लोप का फॉर्मला पढ़ा है और मैंस के ना भी हो तो मैं आपको पढ़ा देता हूं यानि दो चीज़ों को डिवाइड कर दो यह स्लोप आजाएगा यह स्लोप का फॉर्मला है आप उसने किस किस का स्लोप निकालने को चाहिए यानि आप किस को डिवाइड करोगे तो जो आनसर आएगा वो क्या आएगा पावर आएगा करेक्ट जब आप क्या हो जाएगा आप्शन नमबर ही हो जाएगा इस एंसी कुछ को देखने के बाद आगे बढ़ेंगे मेरे पास फॉर्मला है कानेटिक एनरजी का आपके सामदे लिखा वा नदर आ रहा है कानेटिक एनरजी इस एकल टू हाफ एमबी स्क्वार आएए मैं की लिए मैंने काम क्या थरा पढ़िएगा कि मैंने क्या काम किया उनने की मार्स से और रइट हैं साइट और बहुत-वाइड वात बाइज है और राइट हैं रही धी दकांतिकेぎ को M से multiply करूंगा उपर तो M M को multiply करूंगा तो आंसर हो जाएगा M स्कॉाइर नीचे आ जाएगा M आप बोलेंगे सर बिल्कुल सही कहा आपने M से multiply किया तो ऊपर उपर multiply करेंगे तो M स्कॉाइर हो जाएगा नीचे M आ जाएगा अब ऐसे लिखावा कहीं ने क्या लगा है यहां पर क्या लिखावा नजर आ रहा है तो आप बोलेंगे सर एमस्कॉाइर नजर आ रहा है इसक्rauाइर नजर आ रहा है मोपने क्योफ्र मॉदूट है तो स्कॉएर को आपने कामन निकाल की उपर लिख लिख दी जहां पर एमवी नदर आ रहा है वहां पर पी को रख दोगी तो क्या बन जाएगा हाफ पी स्क्वाइर अपॉन है तो क्या निया फॉर्मला आगया एक पास पहले से मौझूद था जो आपके सामने टॉप पे हाइलाइट में कर रहा हूं कर रहा हूं का अपके पास इन दोनो प्रवाइब देखें और फॉर्मलो को मैं आके सवाल करना भी सिखाऊंगा अब एक च्छोटा सा एंसी क्यों आपके सामने आएगा एंसी क्यू देखते हैं जाए यह रा मेरे पास एंसी क्यू देखिए और सोचे इसका जवाब क्या हो सकता है आप सवाल में आपसे कहा क्या है सवाल कैसे हैं सबस्क्राइब मुमेंटम बंगाहर्जे मोमेंटम के रिलेशन की आप तो आपको आईडिया होगए है आपने यूज किया विटा फॉमिला के इस एकपल टू हाफ पी स्क्वाइर अपने ड्राइफ किया कानिटिक इनरजी और मासक आपके मोमेंटम तो सेम है हाफ की वैल्यू सेम है मोमेंटम की वैलियू सेम है तो आपको यह बात नजर आ रही है कानेटिक एनरजी और मास का जो आपस में रिलेशन आ रहा है वो इनवर्स रिलेशन आ रहा है इनवर्स रिलेशन कब होगा यह बात याद रखिए का बेटा inverse relation जब होगा, जब momentum same होगा, वैसे तो current energy का formula क्या है? half mb square तो current energy का ये भी तो formula है, half mb square, तो current energy and mass का direct relation भी होता है, direct relation होता है, जब momentum की बात ना करे, लेकिन यहाँ उसने बात करी, momentum same है, अगर momentum same होगा, if same momentum, तो current energy का mass से आपस में inverse relation होगा, अब आप देखो आपको काइनटेक एनरजी लार्जर चाहिए उसने का ना लार्जर काइनटेक एनरजी तो काइनटेक एनरजी जादा होगी अगर मास क्या होगा कम होगा तो अब देखो inverse relation तो मुझे बताओ काइंटेक एनजी जादा जब होगी जब मास कम होगा और मास कम होने का मतलब answer क्या होना चाहिए smaller होना चाहिए यानि correct answer हो जाएगा मेरे पास क्या option number B लेकिन शर्त यह है कि same momentum हो क्या हो अगर same momentum होगा तो आपको correct answer मिलेगा अगर एक से momentum की बात नहीं करता फिर आप यह formula लगाते काइंटेक energy is equal to half Mb square काइंटेक energy का मास से हो जाता दिरेक्ट उजाता फिर अगर मास जादा chyba तो का interconnect energy जادह होती अगर मोमेंटंटम की बात नहीं करता लेकिन यहाँ पर क्योंकि उसने बात किसकी खरीब है एक मोमेंटम की बात करेता जानर जाल सवाल मेंशिंट कि शावा है यहां कि सवाल में लिखा हुआ है आपको मुमेंटमें भी सेम हैं अगर सेमनटम में वहाफ तो आपने फॉम्ला एंप ऑपने इसको भी अपने इसको भी हटा दिया आपको दिखने के बाद दिखने बाद आगे बढ़ेंगे अगले म्सी की तरफ अगले मसी क्यूप भी थोड़ा सा इंट्रेसिंग है और आपको सॉल्ल करने मुश्य होगी मैं सीक्यू पढ़के सॉल करना सिखा हूं यह यह इसके आंसर लिखे विए एंसीक्यू पढ़ता हूं मैं आपको जवाब देता हूं पेटा उसने कहा है क्या थान पैंब अग्यूरत anyway ऐ चेंज निकाल के रिखा देजीए का से निकालोगे ची निकालने का फॉर्मला क्या है मैंने लिखा चेंज निकालने का तरीका क्या है फाइनल में से आप इनीशल को क्या कर दीजिए माइनस कर दीजिए किसी भी चीज़ का चाहिए होता है आप ज्यादा वाले में से कम वाले को माइनस करते हो यानि फाइनल में से इनीशल को माइनस half mvf square minus half mvi square वह यही बनना चाहिए ना कानेटेक energy final का formula क्योंकि कानेटेक energy का simple जो formula वो यह है half mv square क्योंकि यहां पे mass और velocity दे रहा है तो मुझे momentum वाला formula यूज़ करने की जरूबत नहीं पड़ी mass velocity से आपका का मुझे आपको answer आजाएगा momentum अगर देता तो momentum वाला formula यूज़ करता अब दोनों में से कुछ common आ रहा है तो common निकाल दिए यहां half लिखाव है दोनों के अंदर दोनों के अंदर इसक्वाइब माइनस वी आई की जगव प्रकाट तूसक्वाइब अब इस equation को solve कर लेते हैं यह तो cancel हो रहा है साफ साफ नजर आ रहा है जो लोग ले सेप में कर लेते हैं यह जाएगा हाव यह हो जाएगा मेरे पास हाव 10 और 8 का स्कॉर 2 का स्कॉर 4 हो जाएगा अब जो cancel हो रहा है उसको cancel कर देते हैं तो बचेगा मेरे पास वह कौन है फाइव है अंदर 64 में से फोर को माइनस करोगे तो आंसर आजाएगा 60 और 60 को 5 से मटिप्लाइगा करोगे तो 656 होता है थर्टी तो यह बन जाएगा 300 जूल यह जाएगा कितना जूल 300 जूल तो तो इस तरह का MCQ भी आ सकता था चेंज इंडिक एनर्जी का वो भी मैंने आपको तरीका सिखा दिया तो यह मुक्तलित तरीकों से MCQ जो पूछे जा सकते हैं जिस सारे तरीके मैं आपसे शेर कर रहा हूं और इन तमाम तरीकों को शेर किया पैटा एनर्जी का जब टॉपिक पढ़ते हो तो एनर्जी के टॉपिक के बाद एक चीज लाजमी आती है वो जो लौ है उस लौ की तरफ में आगे पढ़ूँगा यह लौ का नाम लिखा हुए लौ क्या लिखा हुए लौ लिखा हुए लौ ओफ कंजरवेशन ओफ एनर्जी तमाम लोगों ने सुना होगा तमाम लोगों ने पढ़ा है लौ कंजरवेशन ओफ एनर्जी क्या है लौ तो बड़ा असान सा लौ एनर्जी के नाइडर भी क्रि और उस बात को समझते हैं आपके पास एक बॉल है आपने इस बॉल को यहाँ ड्रॉप किया उस फ़क्त बॉल के बाद जो एनर्जी वो पॉटेंशल एनर्जी वह कौन सी माक्सिमम पॉटेंशल एनर्जी यहां बॉल जब है किसी हाइट पे मौझूद है इस वक्त अगर इसक यहां से आपने इसको ड्रॉप किया, ड्रॉप का मनलब उसकी इनिचे व्लॉसिडी जीरो है, यानि किसी बॉल को आपने उपर हाइट पे पकड़के रखा हुआ है, उस वख उसकी पॉटेंचल एनरजी जीरो है, सौरी पॉटेंचल एनरजी मैक्सिमम है, लेकिन उसकी जो का पॉटेंचल एनरजी मैक्सिमम होगी, जबके काइट एनरजी उसके पास जीरो होगी, ज्यूँक्ए बॉल तो उसके वोड़के रखा हुए, आप ने तो बॉल को पकड़के रखा हुए, तो यह बात आपने सीखी, यानि पॉटेंचल एपे, मैं चलो इसको अलग से भी ल next point मैंने Beiß बनायए जहां पे ball आके टक्रा रेए बॉल के टक्राते वकड ह जाती ही energy बॉड़ी के हाइट पर जाने की बज़ा से तो यानि जब बी पॉइंट पर पहुंचेगा उस वख जो उसकी पॉटेंशल एनर्जी होगी बैटा वो पॉटेंशल एनर्जी जीरो हो जाएगी लेकिन टकराते वक्त उसकी विलॉसिटी मैक्सिमम होगी जब आप बॉल को थो क कर रहे हूं तो बॉल मूब करते वह आ रही है लेकिन जिस बागो जमीन पर टकरात रहा होगा उसकी विलॉसिटी सबसे जादा तेज होगी और सबसे जादा तेज होने का मतलब क्या है कि टकराते वक्त करके दिखाया कि पॉटेंशल एनर्जी तो जीरो हो जाएगी जबकि सबसे होगी मैक्सिमम होगी तो मैं लिखे दिखा देता हूं पॉइंट भी यानि टकराते वग पॉटेंशल एनर्जी तो जीरो लेकिन कानेटेंटेंग नेर्जी मैक्सिमम होगा आप सब्सक्रान के दर्म्यान जो एक पोइंड़फा कर लो बताओ इस पॉइंट पोइंट इनर्जी जी रहें जीरो नहीं होगी पॉइंट ओंद पिएपो हईट भी मौझूद है फ् Did poisoned देघी की हईट वीये नेर्जी वह गी और पॉइंट इसका मतलब कैंटिंग इनर्जी भी होगी तो अगर, random कोई point बोल देगा, तो अस point पर दो नों energy होगी यह अलग बात dat आपको wna ठीनी पता होगी किती नहीं है लेकिं यह ज़रूर पता ओगा कि energy कौण-कौन साइए तो यह inter conversion of energy है अच्छा मुझे यह बताओ मैक्सिमम टोटल एनरजी किस पॉइंट पर होगी मैं अब सकर पूछू हूँ कि टोटल एनरजी किस पॉइंट पर मैक्सिमम होगी तो आप बोलेंगे सर्ट टोटल एनरजी जो है न पढ़िये क्या लिखा वहा है आपके सामने लिखाए है तोटल एनरजी सेम एच पॉइंट यानी पॉइन्ट एनरजी कानिटिक एनरजी तो कम ज़ाद होंगी लेकिन जो टोटल एनरजी वहर पॉइंट पर सेम रहें तोपने पढ़ा है न energy can neither be created nor be destroyed but it can transfer it from from one form to another form वो सिफ शकले चेंज करें कभी potential कभी kinetic कभी kinetic कभी potential लेकिन जो total energy है वो total energy हर point पर सेम होगी यानि चितिनी total energy A पर होगी उतिनी total energy B पर होगी और उतिनी total energy किस पर होगी C पर होगी तो मैं इसको अलग से highlight भी कर देता हूं total energy energy मतलब ई इ पर भी सेम होगा बेटा टोटल energy बी पर भी सेम होगा और टोटल एनरजी इप भी सेम होगा इसको ऐसे है आप आप टोटल एनरजी इए कि पर देखने के बाद आगे बढ़ते हैं इसके बाद आपके पास है work energy equation आपने पढ़ी होगी इसको इन अफ्लिट मेडियम इनकाइंटिक एनरजी इस एकपल तुदा इसको समझ में आएगी अगर चितिनी काइनटिक एनरजी में गेन हो रहा है आप नगर बॉल को ड्रॉप किया बॉल नीचे की तरफ आ रही है नीचे की तरफ आने का मतलब क्या पूटवे इनर्जी ऊसकी लॉस होता है साथ में और लोस लेकिन उस लॉस में सएक चीज Mick01 करते है work ड ön एंग直接 आइंस प्रिक्शन यानिक क AriTrbay गया आपकी भॉड़ी अगर डाउनवर्ड मुव कर रही है तो इसका व्यच्ज उसको डाउनवर्ड मूव कर रही है जो NFL लेकिन कोई भी बॉड़ी अगर मूव करती है उस्पे friction dripps into T общем की direction हमेशा की मीशन गरेखो कैसी होती हैبة यानि बॉड़ी अगर आपकी डाउनवर्ड मूव कर रही है तो फ्रिक्शन हमेशा उसके क्या होगी अपोजिट होगी तो आपने इसी दी अपोजिट होने की वैसे कुछ ना कुछ क्या करना पड़ता है माइनस और वो माइनस जो करते हो वो क्या है वग्डन अगेंस फ्रिक कि आप दोनों स्टेट्मेंट याद करना याद करने के बार आपको फॉमला याद होना चाहिए और मेरे ख्याल में इसके बाद लास्ट टॉपिक से उन लास्ट टॉपिक्स को मैं आपको बता दूँ ताकि चैप्टर को वाइंड आप करें टॉपिक का नाम लिखा हुए ए डेफिनेशन भी आपको अपनी पाथ किलियर कर रहा है वो एप्सिल्यू पिटेशल एनरजी दामाउंट ओफ वर्क या फिर एनरजी रेक्वाइट टु पुल बोडी फॉम दा सर्फेस ऑफ द अर्थ आउट आउट अप ग्रेविटेशन फील अप्टु इंफिनिटी क्या इस लिमिट से बाहर जाने के की विए आपको कितिना वर्क अन्ना पड़ेगा या कितनी इनरजी चाहिए यहां से बाहर जाने के लिए आपको कितनी ए इनरजी चाहिए यह एनरजी कालए लाएगी absolute potential energy का एपको और जीप और पला है हमारे कोर्स की सबसे बड़ी डेरिवेशन है तो डेरिवेशन तो आपको नहीं करवा रहे हैं मैं आपको सिर्फ फॉर्मला ही बता रहा हूं एक और चीज का आप पर सबसेटी बाहर जाने के लिए आपको कितीनी विलॉउसिटी रिकॉार रहे हैं ग्रेविशनल फील्ड से ग्रेविशनल फॉल से वबाहर जाने की लिए मिनीमम एनीशल विलॉसिटी रिकाई टू जा गोस है गोस आउड ओफ पुल इस कॉल एस इसकेप विलोसिटी मतलब अर्थ की गैविटेशन फील से बाहर याने के लिए कम से कम जो विलोसिटी का यह है और यह रहा इसकेप विलोसिटी के दो फॉरुमले एक फॉरुमला है मेरे पर वी इसकेप इस एक वलो गिमी अपॉन लिए वह 11-2 पर सेकंड यानी 11.2 पर सेकंड इतनी किलो मीटर आप एक सेकंड में ट्रैविल करोगी यह एक वेल्ट की वेल्व है तो आपको इस व्लासिटी याद रखनी है एप्सिल्ट प्रिशन एनर्जी के बारे में याद रखना है मैं आपको जान पूचिए ड्राइब नहीं करवा रहा है यहां पहुंच आपका चैप्टर नबार सेवन बेटा वाइड अब चैप्टर नबार सेवन के आपको